नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UPSC UTKARSH में। हाल ही में हमने देखा कि कैसे काशी-मथुरा विवाद को लेकर एक बहुत काशी मथुरा में, मथुरा में जन्मभूमि, काशी में ज्ञानवापी मंदिर और मस्जिद, तो इसको लेके बहुत बड़े विवाद चल रहे हैं जिसमें waqf board फिर से हमारे सामने है। अभी हाल ही में हमने कुछ संशोधन देखे हैं पर ये बिल पारित नहीं प्रॉपरली हो पाया है। इससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स देखेंगे और चैलेंजेस और सोल्यूशन देखेंगे। तो काशी-मथुरा विवाद वक्फ विधेयक पर पूर्व न्यायाधीशों के साथ एक विहिप में बैठक में चर्चा हुई थी। हाल ही में विश्व हिंदू परिषद के विधि प्रकोष्ठ द्वारा आयोजित एक बैठक में सर्वोच्च न्यायालय और विभिन्न उच्च न्यायालयों के 30 सेवानिवृत्त न्यायाधीशों ने भाग लिया था और इस बैठक में वाराणसी और मथुरा के मंदिरों पर कानूनी विवाद पर चर्चा की गई थी। क्योंकि देखिए, काशी मथुरा अयोध्या 1984 में जब पार्लियामेंट एक बैठा था, पार्लियामेंट एज इन एक टॉक सेशन बैठा था, बहुत सारे संत आए थे उसमें, जिसमें बोला गया था कि अयोध्या, काशी और मथुरा ये तीनों जहाँ पे मंदिर थे हमारे, यहाँ पे इन्हें तोड़ के मस्जिद बनाया गया है और इनको जगह को वापस से हमें रिक्लेम करना है ताकि हिस्ट्री डिस्टॉर्टेड ना रहे। तो इसी पर सारी बातें हुई थी। अयोध्या तो वापस से वहाँ पे जहाँ बाबरी मस्जिद का डिमोलिशन हुआ था, वहाँ पे वापस से हमने क्या किया है, वापस से हमने मस्जिद के लिए भी ज़मीन दी है और मंदिर के लिए, मंदिर तो हमारा बन चुका है। मैंने अभी इस पर भी एक रिपोर्ट बनाई थी जिसमें बताया है मैंने कि क्यों वहाँ पे अयोध्या में ज़मीन के बावजूद वहाँ पे अभी तक मस्जिद नहीं बन पाया है, क्योंकि डोनेशन ही नहीं आ रहा है, चंदा ही नहीं आ रहा है। ठीक है, इस बैठक में वाराणसी और मथुरा के मंदिरों पर कानूनी विवाद पर चर्चा की गई। वक्फ संशोधन विधेयक और धर्मांतरण जैसे अन्य मुद्दों पर भी चर्चा की गई। इस पर केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल भी मौजूद थे और वीएचपी अध्यक्ष आलोक कुमार ने कहा कि हमने सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से सेवानिवृत्त न्यायाधीशों को आमंत्रित किया था इस बैठक पे। समाज के सामने सामूहिक मुद्दे रखे गए हैं, जैसे कि वक्फ विधेयक, मंदिरों को वापस सौंपना, सरकारी नियंत्रण वाले मंदिरों को समाज को सौंपना और धर्मांतरण आदि पर चर्चा भी की गई है। इसका उद्देश्य न्यायाधीशों और वीएचपी के बीच विचार का एक प्रदान आदान प्रदान होने के लिए किया गया था, ताकि दोनों एक दूसरे के बारे में समझ समझ विकसित कर सके। विहिप प्रवक्ता ने कहा, यानी विहिप यानी कि वीएचपी प्रवक्ता ने कहा है कि यह विचारों के आदान प्रदान का मंच था। उन्होंने कहा इसमें राष्ट्रवाद और हिंदुत्व पर भी चर्चा हुई। हिंदुओं को प्रभावित करने वाले कानून, मंदिरों की मुक्ति, धर्मांतरण, गायों की हत्या और waqf board पर भी चर्चा की गई। वीएचपी ने के एक वरिष्ठ नेता ने यह भी कहा कि न्यायाधीशों की भूमिका सेवानिवृत्ति के बाद समाप्त नहीं होती है, उन्हें राष्ट्र को अभी भी सर्व करना है, योगदान देना होता है। यह घटनाक्रम इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि संघ परिवार के कई वैचारिक मुद्दे वर्तमान में अदालतों में निलंबित है, बेसिकली बहुत लंबे समय से चलते चले आ रहे हैं। इसमें वाराणसी के काशी विश्वनाथ ज्ञानवापी मस्जिद परिसर और मथुरा में कृष्ण जन्मभूमि भूमि शाही मस्जिद का भी एक मैटर है। इसके अलावा भाजपा शासित विभिन्न राज्यों द्वारा पारित कुछ धर्मांतरण विरोधी कानूनों की अदालतों में भी जांच हुई है। वक्फ विधेयक को संसद की संयुक्त समिति के पास अभी भेजा गया है, जिस पर जदयू और लेजपा लोजपा जैसे प्रमुख भाजपा सहयोगियों ने आपत्ति भी जताई है। वक्फ की संपत्ति क्या है? वक्फ असल में मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी है, जो कि वक्फ यानी कि एक मुस्लिम कम्युनिटी द्वारा अक्वायर की गई है और वो उस पर हक जता सकते हैं। आठ दशमलव सात लाख से अधिक संपत्ति वक्फ के नियंत्रण में है। 1.2 लाख करोड़ रुपए वक्फ की संपत्तियों की अनुमानित कीमत है। एक नौ दशमलव चार लाख एकड़ में फैली हुई है। 200 लोगों के हाथ में वक्फ बोर्डों का नियंत्रण है और 1923 में बना वक्फ से जुड़ा ये पहला कानून इसके लिए है। इसके अलावा 2013 में बदली गई थी वक्फ की परिभाषा। सबसे ज़्यादा संपत्ति वाले waqf board कहाँ कहाँ हैं देख लेते हैं। कर्नाटक स्टेट बोर्ड ऑफ ओका औकाफ, ये 62,870 संपत्तियां रखा है। UP Sunni central board of Waqf दो लाख से अधिक है। अगर बात करें वेस्ट बंगाल बोर्ड ऑफ वक्फ में तो ये 80,000 से अधिक है। फिर पंजाब waqf board पचहत्तर हज़ार है और तमिलनाडु में छाछठ हज़ार है। सबसे ज़्यादा इनमें से यूपी में ही है, यूपी सुन, सुन्नी सेंट्रल waqf board सबसे ज़्यादा संपत्ति वक्फ की इधर ही है। तो वक्फ मुसलमानों द्वारा किसी खास उद्देश्य के लिए दी गई निजी संपत्ति है। ये धार्मिक, धर्मार्थ या निजी उद्देश्य के लिए होती है। हालांकि संपत्ति के लाभार्थी अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन संपत्ति का स्वामित्व ईश्वर के पास माना जाता है। ठीक है। इसके अलावा वक्फ को किसी दस्तावेज या दस्तावेज के जरिए या मौखिक रूप से बनाया जा सकता है। तो दिक्कत तो यही है कि किसी को भी आप वक्फ बोल सकते हैं। मैं इस पूरे स्टूडियो को बोल दूं कि ये वक्फ है तो क्या होगा, मौखिक रूप से भी मैं स्टूडियो को वक्फ बता दूंगी। इसके बाद या किसी संपत्ति को वक्फ माना जा सकता है अगर उसका इस्तेमाल लंबे समय तक धार्मिक या धर्मोर्ध उद्देश्यों के लिए किया जाता है। इसलिए आप देख सकते हैं कि वक्फ बनाना इतना आसान क्यों है। किसी भी क्षेत्र को अगर आप धार्मिक के लिए, धार्मिक यूजेज के लिए कर रहे हैं, बहुत लंबे समय से कर रहे हैं, तो आप उसको वक्फ भी बोल सकते हैं। एक बार जब किसी संपत्ति को वक्फ घोषित किया जाता है तो उसका चरित्र हमेशा के लिए बदल जाता है और फिर उसे बदला नहीं जा सकता। वक्फ का संचालन कैसे होता है देखते हैं। भारत में वक्फ संपत्तियों का संचालन वक्फ अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के तहत होता है। भारत में वक्फ के संचालन के लिए कानूनी व्यवस्था उन्नीस सौ तेरह से ही है, जब मुस्लिम वक्फ वैधीकरण अधिनियम लागू हुआ था। इसके बाद मुसल, मुसलमान वक्फ अधिनियम उन्नीस सौ तेईस आया था। फिर जब भारत स्वतंत्र हुआ तो स्वतंत्रता के बाद भी केंद्रीय वक्फ अधिनियम उन्नीस सौ चौवन लागू किया गया, जिसके अंततः वक्फ अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था। तो एक इवोल्यूशन हमने देखा कि किस तरह से इवॉल्व होता जा रहा था वक्फ ले, को लेके। वर्ष 2013 में कानून में संशोधन किया गया और उस पर वापस से वक्फ संपत्ति के पर अतिक्रमण के लिए दो वर्ष तक कारावास का प्रबंधन भी किया गया। वक्फ संपत्ति की बिक्री, उपहार, विनिमय, बंधक या हस्तांतरण पर भी स्पष्ट रूप से रो, रोक लगाई गई।
वक्फ कानून में एक सर्वेक्षण आयुक्त की नियुक्ति का भी प्रावधान है। ये स्थानीय जांच करेगा और गवाहों को बुलाकर और सार्वजनिक दस्तावेज प्राप्त करके वक्फ संपत्तियों की सूची भी बनाएगा ताकि पता रहे कि कितनी वक्फ संपत्तियां हैं। इनका प्रबंधन मुतवल्ली द्वारा किया जाता है, यानी कि देखभालकर्ता जो होते हैं, जो पर्यवेक्षक के रूप में कार्य करते हैं। वक्फ संपत्तियों का प्रबंधन उसी तरह किया जाता है जैसे भारतीय ट्रस्ट अधिनियम 1882 के तहत ट्रस्टों के तहत संपत्तियों का प्रबंधन किया जाता है। वक्फ अधिनियम में कहा गया है कि वक्फ संपत्तियों से संबंधित किसी भी विवाद का फैसला वक्फ न्यायाधिकरण द्वारा किया जाएगा। न्यायाधिकरण का गठन राज्य सरकार द्वारा किया जाता है और इसमें तीन सदस्य होते हैं, एक अध्यक्ष जो जिला, फिर उसके बाद सत्र या सिविल जज हो के क्लास वन पद में हो, एक राज्य न्यायिक अधिकारी होते हैं जो राज्य सिविल सेवाओं का एक अधिकारी होता है, या फिर मुस्लिम कानून और न्यायशास्त्र का ज्ञान रखने वाला कोई व्यक्ति हो। इस कानून में waqf board, वक्फ परिषद, राज्यों में waqf board के मुख्यतः कार्यकारी अधिकारियों के गठन और नियुक्ति के प्रावधान भी होते हैं। waqf board में शामिल सीईओ और संसद मुस्लिम समुदाय के भी होने चाहिए। waqf board कैसे काम करता है? जब कोई भी व्यक्ति अल्लाह या इस्लाम के नाम पे कोई संपत्ति या पैसा दान करता है तो उसकी देखरेख waqf board करता है। waqf board इस संपत्ति को शरिया के नियम के मुताबिक चलाता है। ये एक पर्सनल लॉ है, ये पर्सनल लॉ है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ नहीं है, ठीक है। इसके बाद इन्वेस्टमेंट से मिलने वाले रिटर्न को शिक्षा, स्वास्थ्य, आपदा, गरीब कल्याण में यूज़ किया जाता है। मान लो एक अपार्टमेंट बना दिया जाए और उसको दान दे दिया जाए waqf board को, तो वहाँ पे रेंट चढ़ा के जो भी उससे संपत्ति से पैसा आएगा उस पैसे को स्कूल, स्वास्थ्य, इन सब में लगाया जाएगा। देश में अभी तीस waqf board है। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक देश भर में वक्फ की आठ दशमलव सत्तर लाख संपत्तियां हैं, नौ दशमलव चालीस लाख एकड़ जमीन में फैली हुई हैं। waqf board राज्य सरकार के अधीन ही एक निकाय आता है जो पूरे राज्य में वक्फ संपत्तियों के संरक्षण के रूप में कार्य करता है। अधिकांश राज्यों में शिया और सुन्नी समुदाय के लिए अलग अलग waqf board भी बने हैं। देश के लगभग सभी प्रमुख मस्जिदों वक्फ संपत्तियां हैं और साथ ही साथ राज्य के waqf board के अधीन भी है। इसका नेतृत्व एक अध्यक्ष करते हैं। राज्य सरकार मुस्लिम विधायकों, सांसदों, राज्य बार काउंसिल के मुस्लिम सदस्यों, इस्लामी धर्मशाला के मान्यता प्राप्त किए हुए लोग भी रहते हैं, जिनकी वार्षिक आय एक लाख रुपए या उससे अधिक हो, द्वारा नामित या एक या दो सदस्य भी होते हैं। कानून के तहत waqf board को संपत्ति का प्रशासन करने और साथ ही साथ किसी भी वक्फ की खोई हुई संपत्ति की वसूली के लिए उपाय करने तथा बिक्री, उपहार, बंधक, विनिमय या पट्टी के माध्यम से वक्फ की अचल संपत्ति का भी हस्तांतरण होने की मंजूरी दी गई है। अगर बात करते हैं अभी नए और पुराने नियमों में कुछ बड़े अंतर लाए गए हैं, जैसे कि waqf board का पुराना कानून कहता था सेक्शन 40 के तहत, इसमें रीज़न टू बिलीव के तहत अगर waqf board किसी प्रॉपर्टी पर दावा करता है तो ये वक्फ बन सकती है। पर नए बिल के अनुसार जमीन पर दावा करने वाला ट्रिब्यूनल के अलावा रेवेन्यू कोर्ट, सिविल कोर्ट या फिर हाई कोर्ट में अपील कर सकेगा।
पुराने कानून में वक्फ ट्रिब्यूनल का फैसला आखिरी माना जाता था, फिर उसे चुनौती नहीं दी जा सकती थी। पर अब वक्फ ट्राइब्यूनल को हाई कोर्ट में अपील की जाती है, जो भी उसका ट्राइब्यूनल का अगर कोई भी डिसीजन हो इसको चैलेंज करने के लिए हाई कोर्ट जाया जा सकता है। यानी कि यहाँ तो पावर ऑफ जुडिशियल रिव्यू आ जाता है, जुडिशियल रिव्यू का पावर, ठीक है। फिर पुराने लॉज में किसी ज़मीन पर मस्जिद हो या उसके उपयोग इस्लामिक उद्देश्यों के लिए किया जा रहा हो तो वो ऑटोमेटिकली वक्फ माना जाता है। जब तक किसी के ने वक्फ को दान में ज़मीन नहीं दी हो तब तक उस पर भले ही मस्जिद बनी हो तब तक वो वक्फ नहीं माना जाएगा। तो मतलब आप यहाँ पे लैंड ग्रैबिंग नहीं कर सकते। इसके अलावा waqf board में महिला और बतौर सदस्य अन्य धर्म के लोगों की एंट्री नहीं होगी, पर इस वाले में नए बिल में waqf board में दो महिलाओं और अन्य धर्म के दो सदस्यों को भी एंट्री मिलेगी। आगे बढ़ते हैं। विधेयक का उद्देश्य वक्फ कानून के मौजूदा ढांचे में व्यापक बदलाव करना है। प्रस्तावित संशोधन वक्फ को संचालित करने की शक्ति बोर्ड और ट्राइब्यूनल से हटाकर राज्य सरकारों को सौंपता है, जो कि मुख्य रूप से मुस्लिम समुदाय द्वारा संचालित होती हैं। विधेयक में कुछ प्रमुख परिवर्तन किए गए हैं, जैसे विधेयक का उद्देश्य मूल अधिनियम का नाम वक्फ अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे से बदलकर एकीकृत वक्फ प्रबंधन सशक्तिकरण दक्षता और विकास अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे करना है। इस अधिनियम में, अधिनियम में तीन नए प्रावधान भी शामिल हैं। सबसे पहले धारा तीन ए, जिसमें कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति तब तक वक्फ नहीं बना सकता जब जब तक वह संपत्ति का वैध मालिक ना हो और ऐसी संपत्ति को हस्तांतरित या समर्पित करने में सक्षम ना हो। यह प्रावधान इस धारणा से संबोधित करता है कि प्रतीत होता है कि जो भी भूमि किसी व्यक्ति की नहीं है उस पर वक्फ का दावा नहीं हो सकता है। दूसरा, धारा तीन सी एक, जिसमें कहा गया है कि इस अधिनियम में लागू होने से पहले या बाद में वक्फ संपत्ति के रूप में पहचानी गई या घोषित की गई सरकारी संपत्ति वक्फ संपत्ति नहीं मानी जाएगी, यानी कि किसी भी सरकारी संपत्ति पर आप अपना हक वक्फ के अंतर्गत नहीं जता सकते। तीसरी धारा सी ये है जो सरकार को यह तय करने का अधिकार देती है कि वक्फ के तौर पर दी गई संपत्ति सरकारी जमीन है या नहीं है। अगर सरकारी है तो उसको वक्फ नहीं माना जाएगा। विधेयक में यह भी कहा गया है कि अगर कोई सवाल उठता है कि क्या ऐसी कोई संपत्ति सरकारी है तो उसके अधिकार क्षेत्र वाले कलेक्टर के पास भेजा जाएगा, जो उचित समझे जाने पर जांच करेगा और तय करेगा कि ऐसी संपत्ति सरकारी है या नहीं। इस प्रावधान का इस का अनिवार्य रूप से क्या मतलब है कि विवाद की स्थिति में कलेक्टर, ना कि जो वक्फ ट्राइब्यूनल है वो निर्णय लेगा, क्योंकि अगर वक्फ ट्राइब्यूनल निर्णय लेता है तो वो बायस भी हो सकता है। ठीक है, प्रस्तावित खंड में यह भी कहा गया है कि ऐसी संपत्ति को कलेक्टर द्वारा अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत किए जाने तक वक्फ संपत्ति नहीं माना जाएगा। जब तक कलेक्टर साहब रिपोर्ट नहीं दे देंगे या साहिबा रिपोर्ट नहीं दे देंगी तब तक वो वक्फ संपत्ति नहीं मानी जाएगी। इसका मतलब यह है कि जब सरकार इस मुद्दे पर फैसला नहीं करती तब तक कोई भी विवादित भूमि वक्फ नहीं बन सकती।
प्रस्तावित विधेयक केंद्र सरकार को किसी भी समय भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा द्वारा नियुक्त लेखा परीक्षा करवा सकती है। इसका उद्देश्य के लिए, इस उद्देश्य के लिए केंद्र सरकार द्वारा नामित किसी अधिकारी द्वारा किसी भी वक्फ का लेखा परीक्षा कराने का निर्देश देने की शक्ति भी है। साथ ही साथ इन प्रावधानों को एक ऐसा एक साथ पढ़ने पर यह पता चलता है कि विधेयक में यह धारणा है कि कुछ मामलों में सरकारी भूमि को गलत तरीके से वक्फ संपत्ति माना गया है। विधेयक का यह भी पुनर् परिभाषित करता है कि किसी संपत्ति को वक्फ के कब्जे में कैसे माना जाता है, क्योंकि या उपयोग द्वारा वक्फ की अवधारणा को खत्म करना चाहता है, क्योंकि यहाँ यहाँ माना जाता है कि अगर सिर्फ आप उपयोग कर रहे हैं किसी भी संपत्ति का तो ये उपयोग की वजह से ही वक्फ बन जाएगी। इसके अलावा उन्नीस सौ पंचानवे के कानून के तहत धार्मिक उद्देश्यों के लिए मुसलमानों द्वारा निरंतर और निर्बाध उपयोग की जाने वाली संपत्ति को वक्फ संपत्ति माना जाता है। कई मस्जिदों और कब्रिस्तान इस श्रेणी में आते हैं, कई मस्जिद भी आते हैं, कई कब्रिस्तान भी आते हैं। विधेयक में राज्यों में वक्फ बोर्डों की संरचना में बदलाव का भी प्रस्ताव है। इसमें गैर मुस्लिम सीईओ का भी की भी अनुमति देने का प्रस्ताव किया गया है। चलो अब इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन देख लेते हैं। वक्फ संपत्ति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। संपत्ति के लाभार्थी अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन संपत्ति का स्वामित्व ईश्वर के पास ही माना जाता है। किसी संपत्ति को वक्फ माना जा सकता है अगर उसका इस्तेमाल लंबे समय तक धार्मिक या धर्मोर्ध उद्देश्यों के लिए किया गया। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा कथन सत्य है। Thank you so much for watching. धन्यवाद।